नमस्कार दोस्तों, PL TRICKS में आपका स्वागत है। दोस्तों आज के इस वीडियो में आपको यूपी PET 2022 के लिए चक्षु प्रकाशन का मॉडल पेपर लेकर आया हूं और इसके पहले आपको चक्षु प्रकाशन के नौ मॉडल पेपर प्रोवाइड कर दिए गए हैं। यदि आपने नहीं देखे हैं तो आप डिस्क्रिप्शन में लिंक दिया गया है, प्लेलिस्ट बना दी गई है, वहां पे जाके आप आसानी से देख सकते हैं। आइए शुरू करते हैं। इस मॉडल पेपर का पहला क्वेश्चन है, खजुराहो समूह के प्रसिद्ध स्मारक किस राज्य में है? तो आपको बताना है दोस्तों, यहाँ पे आपका राइट आंसर हो जाएगा मध्य प्रदेश, इसका सही जवाब हो जाएगा। Next question, question number second, किस शासक ने भारत में तुगलक वंश की नींव रखी थी? तो इसका सही जवाब हो जाएगा गयासुद्दीन तुगलक, इसका सही जवाब हो जाएगा। Next question, question number third, किस वर्ष बाबर ने सुल्तान इब्राहिम लोदी को पानीपत की लड़ाई में पराजित किया था? तो इसका राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन बी 1526 ईस्वी में। क्वेश्चन नंबर फोर, निम्नलिखित में से कौन सा ज्ञान के सिद्धांत पर बल देता है? तो बताना है दोस्तों आपको इसका सही जवाब। इसका सही जवाब हो जाएगा ऑप्शन डी उपनिषद, इसका सही जवाब हो जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन, बुद्ध ने अपना पहला उपदेश कहाँ दिया था? मोस्ट इंपॉर्टेंट प्रश्न है, इसका राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन बी सारनाथ, इसका सही जवाब हो जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन, महात्मा गांधी भारत के किसके विरुद्ध थे? तो आपको बताना है दोस्तों, तो यहाँ पे आपका राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन बी तीव्र औद्योगिकरण के विरुद्ध थे। क्वेश्चन सेवन है, असहयोग आंदोलन कब वापस ले ले लिया गया है? तो यहाँ पे आपका राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन ए फरवरी 1922, फरवरी 1922 इसका सही जवाब हो जाएगा। Next question, question number eight, Mahatma Gandhi को राष्ट्रपिता के नाम से सर्वप्रथम किसने संबोधित किया था? तो इसका राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन सी सुभाष चंद्र बोस, इसका सही जवाब हो जाएगा। Next question, question number eight की तरफ चलते हैं। महात्मा गांधी को राष्ट्रपिता के नाम से सर्वप्रथम किसने संबोधित किया था? ये क्वेश्चन आपका हो चुका है, रिपीट हो गया है। नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ चलते हैं। क्वेश्चन नंबर नाइन, निम्नलिखित में से किस क्रांतिकारी द्वारा the philosophy of the bombs नामक प्रसिद्ध लेख लिखा गया है? तो इसका राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन बी भगवती चरण बोहरा के द्वारा लिखा गया है। Next question, question number ten, Mahatma Gandhi ने किस आंदोलन के लिए करो या मरो का नारा दिया था? तो बहुत ही प्रसिद्ध कथन है इनका, तो ये ऑप्शन यहाँ पे बी सही हो जाएगा, भारत छोड़ो आंदोलन के समय दिया था। नेक्स्ट क्वेश्चन दोस्तों, यदि आपने चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए, बेल आइकन को प्रेस कर लीजिए ताकि आपको हमारे वीडियो का नोटिफिकेशन आपको सबसे पहले मिल सके। और वीडियो के लास्ट तक बने रहें दोस्तों, वीडियो को पूरा देखें। आइए देखते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन, निम्नलिखित किस देश को भारत सबसे कम वस्तुओं का निर्यात करता है? तो इसका यहाँ पे राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन बी आयरलैंड, इसका सही जवाब हो जाएगा। Next question, question number twelve, कौन सी नदी पूर्वी चीन सागर में बहती है? तो इसका राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन डी यांगसी नदी हो जाएगा।
Next question, question number thirteen, Tanami रेगिस्तान निम्नलिखित में से किस देश में स्थित है? तो आपको बताना है दोस्तों, इसका राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन सी ऑस्ट्रेलिया में। नेक्स्ट क्वेश्चन, क्वेश्चन नंबर 14 है, बालाघाट का मलंजखंड क्षेत्र और झुंझुनू का खेतड़ी सिंगना क्षेत्र किसके के महत्व खनन केंद्र हैं? तो किसके लिए महत्व खनन केंद्र है? तो यहाँ पे आपका राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन डी तांबा के लिए महत्वपूर्ण खनन केंद्र है। Next question, question number 15, one विभाग के सर्वेक्षण के मुताबिक भारत का वास्तविक वन कवर भौगोलिक क्षेत्र का कितना परसेंट है? तो आपको बताना है दोस्तों, यहाँ पे राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन सी इक्कीस दशमलव पाँच चार परसेंट इसका सही जवाब हो जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन, क्वेश्चन नंबर 16, निम्न में से कौन सा कर केंद्रीय सरकार द्वारा लगाया जाता है? तो इसका राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन डी आयकर केंद्रीय सरकार द्वारा लगाया जाता है। नेक्स्ट क्वेश्चन, क्वेश्चन नंबर 17, भारत के योजना आयोग की स्थापना कब की गई थी? मोस्ट इंपॉर्टेंट प्रश्न है आपकी परीक्षा के दृष्टिकोण से, ध्यान रखिएगा दोस्तों। इसका राइट आंसर हो जाएगा आपका ऑप्शन सी 1950 इसका सही जवाब हो जाएगा। भारत का योजना आयोग संवैधानिक संस्थान नहीं है। इसकी स्थापना भारत में एक प्रस्ताव द्वारा 15 मार्च 1950 में की गई। योजना आयोग भारत में एक शक्तिशाली परामर्शदात्री संस्था है। इसके अध्यक्ष भारत के प्रधानमंत्री होते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन, क्वेश्चन नंबर 18, निम्नलिखित में से कौन सा भारत के आर्थिक आयोजन का उद्देश्य नहीं है? तो आपको याद रखना है भारत के आर्थिक आयोजन का उद्देश्य नहीं है, इनमें से आपको आंसर देना है। तो यहाँ पे आपका राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन ए जनसंख्या वृद्धि, इसका सही जवाब हो जाएगा। आइए अगले क्वेश्चन की ओर चलते हैं। अगला क्वेश्चन है 19, हर कर राजस्व से सरकार की आय का कौन सा एक ही सबसे बड़ा स्रोत है? तो कर राजस्व से सरकार की आय का कौन सा एक ही सबसे बड़ा स्रोत है? तो यहाँ पे आपका राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन सी निगम कर, इसका सही जवाब हो जाएगा। ऑप्शन नेक्स्ट क्वेश्चन देखिएगा, संरचनात्मक बेरोजगारी किस कारण उत्पन्न होती है? तो इसका राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन डी अपर्याप्त उत्पादक क्षमता के कारण उत्पन्न होती है। नेक्स्ट क्वेश्चन, क्वेश्चन नंबर 21, राज्यसभा के पदेन अध्यक्ष कौन होते हैं? तो राज्यसभा के पदेन अध्यक्ष उपराष्ट्रपति होते हैं, यहाँ पे ऑप्शन बी सही हो जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन, क्वेश्चन नंबर 22, राज्यसभा की सदस्य सदस्यता के लिए न्यूनतम आयु कितनी होनी चाहिए? तो इसके लिए आपका 30 वर्ष आयु होनी चाहिए, ऑप्शन बी आपका सही हो जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन, क्वेश्चन नंबर 23, निम्न में से किसे कभी भी भारत के उप प्रधानमंत्री के रूप में कार्यभार नहीं संभाला है? तो आपको बताना है। तो यहाँ पे आपका राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन सी, इसका सही जवाब हो जाएगा बीपी सिंह। नेक्स्ट क्वेश्चन, भारत के केंद्रीय मंत्रिमंडल में अधिकतम कितने मंत्री हो सकते हैं? तो यहाँ पे ऑप्शन ए सही हो जाएगा, लोकसभा की कुल संख्या का पंद्रह प्रतिशत अधिकतम मंत्री हो सकते हैं। Next question, question number twenty five है, भारत के संविधान में निम्न में से किसके विरुद्ध अभियोग चलाने का प्रावधान नहीं है? तो आपको बताना है दोस्तों, बहुत ही महत्वपूर्ण प्रश्न है, प्रावधान नहीं है। तो इसका राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन बी, राज्य के राज्यपाल के पास अभियोग चलाने का प्रावधान नहीं है। Next question, question number twenty six, निम्नलिखित में से कौन सी भौतिक राशि अन्य से भिन्न है? तो आपको बताना है इनमें से कौन सी भौतिक राशि जो है अन्य से भिन्न है। तो यहाँ पे आपका राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन सी, बल इसका सही जवाब हो जाएगा। Next question, question number twenty seven, बिजली के करंट का एसआई यूनिट क्या है? तो यहाँ पे आपका राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन डी, एम्पियर इसका सही जवाब हो जाएगा। Next question, question number twenty eight, शुष्क सेल में प्रयुक्त कैथोड है। तो आपको बताना है, यहाँ पे राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन डी, जस्ता इसका सही जवाब हो जाएगा। क्वेश्चन नंबर 29, इलेक्ट्रॉन त्यागने की प्रवृत्ति क्या कहलाती है? तो इलेक्ट्रॉन त्यागने की प्रवृत्ति ऑक्सीकरण कहलाती है। नेक्स्ट क्वेश्चन, नेक्स्ट क्वेश्चन की बात करते हैं, क्लोरोफिल जलाया जाए तो कौन सा तत्व शेष बचेगा? तो इसका राइट आंसर हो जाएगा दोस्तों ऑप्शन डी, मैग्नीशियम इसका सही जवाब हो जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन है दोस्तों क्वेश्चन नंबर 36, दिग्गज का संधि विच्छेद क्या है? यहाँ से आपका सामान्य हिंदी के क्वेश्चन शुरू हो जाते हैं, तो इसका आपको आंसर देना है, दिग्गज का संधि विच्छेद क्या है? तो यहाँ पे आपका राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन बी, दिग प्लस गज बराबर दिग्गज होता है, ध्यान रखिएगा। और इसमें आपकी जो संधि पूछी जाए तो संधि आपकी व्यंजन संधि हो जाएगी। नेक्स्ट क्वेश्चन 37, निम्नलिखित शब्दों में से कौन सा शब्द सदा बहुवचन में प्रयुक्त होता है? तो आपको बताना है दोस्तों, तो यहाँ पे आपका राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन सी, आंसू जो शब्द है वो सदा बहुवचन में प्रयोग होता है। Next question, question number thirty eight, सुधा का अनेकार्थ शब्द क्या है? तो आपको बताना है दोस्तों, यहाँ पे आपका राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन बी, अमृत पानी, ये जो है सुधा का अनेकार्थक शब्द है। Next question, question number thirty nine, नीचे दिए गए शब्दों में से सरित का समानार्थी शब्द कौन सा नहीं है? तो आपको बताना है दोस्तों, यहाँ पे आपका राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन डी, प्रवाह नहीं है। नेक्स्ट क्वेश्चन नंबर 40, विश्लेषण शब्द का विलोम होगा। तो आपको बताना है कि विश्लेषण शब्द का विलोम इनमें से कौन सा है? तो इसका सही जवाब हो जाएगा ऑप्शन सी, संश्लेषण होता है। विश्लेषण का विलोम संश्लेषण होता है। नेक्स्ट क्वेश्चन, क्वेश्चन नंबर आपका 41 से 45 तक गद्यांश को पढ़कर नीचे दिए गए प्रश्नों के सबसे उचित विकल्प को चुनना है दोस्तों। ये पैराग्राफ आपका रहा और इस को, इस पैराग्राफ को आप सावधानीपूर्वक पढ़िए और उसके नीचे आपको क्वेश्चंस दिए गए हैं और उसके आपको आंसर देने होंगे। पैराग्राफ को देख लेते हैं फटाफट। किसे कहूँ मैं शिक्षा क्या है, शिक्षा का सच कैसा होता है, शिक्षित व्यक्ति और कैसा होता है पढ़ा लिखा समाज। मेरे गुरु श्री दया दयालचंद जी सोनी तो पूरी एक काव्यात्मक पुस्तक लिख गए, इस पुस्तक का नाम है हूँ।
ये अड़भड़ियों शिक्षित हूँ। उनका आशय स्पष्ट है कि हर पढ़ा लिखा आदमी अनपढ़ है। उन्होंने जब यह पुस्तक लिखी तो साफ कहा कि यह किताब उनके पूरे जीवन की शिक्षा का सार है। तब फिर हमें यह भी मान लेना चाहिए कि हमारा पूरा पढ़ा लिखा समाज खासा अनपढ़ है, अशिक्षित है। तब फिर बताइए कि शिक्षा को कहाँ खोजें। कहते हैं कि शिक्षा बालक के जन्म के साथ बालक को मिली प्रतिभा का विकास है, उसकी सोई हुई शक्तियों को जगाने का नाम शिक्षा है। मगर ऐसा तब हो, मगर ऐसा तो तब संभव है जब हम यह जान लें कि कौन कौन सा बालक कौन कौन सी प्रतिभा के साथ पैदा हुआ है, उसके शरीर में एवं उनके मन मस्तिष्क में कौन सी शक्तियां सोई हुई हैं। इसका अर्थ यह हुआ कि जो जो बालक शाला में आया है उनको हम पहले पढ़ें, हर बालक को पढ़कर पढ़ पढ़कर पहचाने कि वह क्या है, उसकी प्रदत्त प्रतिभा क्या है और कौन कौन सी सुसुप्त शक्तियों को को लिए वह हमारे सामने उपस्थित है। तो ये आपका पैराग्राफ रहा। इसके नीचे इस पैराग्राफ से संबंधित आपके क्वेश्चंस दिए गए हैं, अब आपको इसके आंसर देने हैं। शिक्षा का अर्थ क्या है पैराग्राफ के अकॉर्डिंग, तो यहाँ पे शिक्षा का जो अर्थ है पैराग्राफ के अकॉर्डिंग, ये ऑप्शन डी यहाँ पे सही हो जाएगा, बच्चों में विद्यमान शक्तियों को प्र-, प्रस्फुटित करना, मीन्स बच्चों की अंतर्निहित शक्तियों को बाहर निकालना ही शिक्षा होता है। नेक्स्ट क्वेश्चन, क्वेश्चन नंबर 42, लेखक के अनुसार, लेखक के अनुसार यहाँ पे आपको सही आंसर बताना है। इसका सही जवाब हो जाएगा ऑप्शन बी, बच्चों, बच्चों में अलग-अलग प्रतिभाएं होती हैं, बिल्कुल सही बात है, इसका सही जवाब हो जाएगा option B. Next question, question number 43, बच्चों को शिक्षा देने के लिए सबसे पहले क्या जरूरी है आपको बताना है। तो यहाँ पे आपका राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन सी, बच्चों की समस्त क्षमताओं प्रतिभाओं को जानने के लिए उन्हें पढ़ना, इसका सही जवाब हो जाएगा। क्वेश्चन नंबर 44, इस गद्यांश में शिक्षा कौन सा सिद्धांत निहित है? इस गद्यांश में शिक्षा का कौन सा सिद्धांत निहित है? तो आपको बताना है दोस्तों। तो यहाँ पे आपका राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन बी, सभी बच्चों में वैयक्तिक भिन्नता होती है, सभी बच्चों में इंडिविजुअल डिफरेंसेस पाई जाती है, ऑप्शन बी सही हो जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन, क्वेश्चन नंबर 45, हर बालक को पढ़ पढ़कर पहचाने की वह क्या है? वाक्य में पहचानने क्रिया का कर्ता हो सकता है, तो आपको बताना है, इसमें कर्ता आपको बताना है, तो यहाँ पे आपका राइट आंसर हो जाएगा हम, इसका सही जवाब हो जाएगा। नेक्स्ट प्रश्न संख्या छियालीस से पचास तक निम्नलिखित पंक्तियों को पढ़कर नीचे दिए गए प्रश्नों के लिए सबसे उचित विकल्प का चयन करना है। यहाँ पर भी आपको एक कविता दी गई है, इसको आपको पढ़ना है। दम्भ का जहाँ जहाँ पड़ाव था, सत्य से जहाँ जहाँ दुराव था। इसके नीचे आपके क्वेश्चंस मिल जाएंगे। क्वेश्चन नंबर 48 है, दुराव शब्द से तात्पर्य है। तो आपको बताना है दुराव शब्द से तात्पर्य क्या है। तो दुराव शब्द का मीन्स होता है ऑप्शन डी, बैर होता है, बैर करना दुराव शब्द का तात्पर्य होता है। क्वेश्चन नंबर 49, जहां जहां शब्द का अर्थ है, जहां जहां शब्द जो प्रयोग हुआ है क्वेश्चन में, इसका अर्थ क्या है? तो इसका ऑप्शन बी सही हो जाएगा, पुनरुक्त शब्द युग्म होते हैं। जहां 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 पे डैश बीच में लगा होता है उनको पुनरुक्त शब्द युग्म कहलाते हैं। नेक्स्ट फिफ्टी क्वेश्चन, पाप का विलोम शब्द क्या होगा? तो पाप का विलोम शब्द क्या होगा? पुण्य हो जाएगा, पुण्य, इसका सही जवाब हो जाएगा ऑप्शन सी। आइए नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर चलते हैं। क्वेश्चन नंबर 71, प्रसिद्ध वादक उस्ताद बिंदा खान द्वारा बजाने वाला वाद्य यंत्र है। तो आपको बताना है यहाँ पे राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन ए सारंगी, इसका सही जवाब हो जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ चलते हैं। क्वेश्चन नंबर 72, भारत के पिकासो के तौर पर किसे जाना जाता है? तो यहाँ पे आपका राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन ए मकबूल फिदा हुसैन को भारत के पिकासो के तौर पर जाना जाता है। नेक्स्ट क्वेश्चन, प्रतिवर्ष अंतर्राष्ट्रीय जनसंख्या दिवस कब मनाया जाता है? मोस्ट इंपॉर्टेंट है, दिवस से संबंधित एक क्वेश्चन आपके पेपर में अवश्य मिलेगा देखने को। तो यहाँ पे आपका राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन ए 11 जुलाई आपका सही जवाब हो जाएगा। Next question, question number 74, my country my life किसकी आत्मकथा है? मोस्ट इंपॉर्टेंट आत्मकथा है, ये किसकी है? तो यहाँ पे आपका राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन सी लाल कृष्ण आडवाणी की माई कंट्री माई लाइफ आत्मकथा है। Next question, question number 75, Dhyanchand पुरस्कार में कितना नगद इनाम प्रदान किया जाता है? तो यहाँ पे दोस्तों आपको सही जवाब देना है, सही जवाब हो जाएगा 5 लाख रुपए, इसका सही जवाब हो जाएगा। Next question, question number 76, Limbaram निम्नलिखित में से किसमें अपने सर्वोच्च प्रदर्शन के लिए जाने जाते हैं? तो यहाँ पे आपका सही जवाब हो जाएगा ऑप्शन सी धनुष विद्या, इसका सही जवाब हो जाएगा। Next question, question number 77, बधाई कौन सी विधा है? आपको बताना है बधाई कौन सी विधा है। तो यहाँ पे आपका राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन ए बुंदेलखंड का लोकगीत, लोक संगीत है। Next question, question number 78 की बात करते हैं। केंद्रीय पक्षी अनुसंधान संस्थान उत्तर प्रदेश के किस शहर में स्थित है? तो आपको बताना है, मोस्ट इंपॉर्टेंट प्रश्न है आपकी परीक्षा के दृष्टिकोण से, ध्यान रखिएगा। इसका सही जवाब हो जाएगा बरेली, इसका सही जवाब हो जाएगा बरेली में केंद्रीय पक्षी अनुसंधान संस्थान स्थित है। Next question, question number 79, Port Blair किसकी राजधानी है? तो पोर्ट ब्लेयर किसकी राजधानी है? तो यहाँ पे राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन ए अंडमान और निकोबार द्वीप समूह पोर्ट ब्लेयर की राजधानी है। नेक्स्ट क्वेश्चन और इस प्रैक्टिस सेट का अंतिम क्वेश्चन, वेनिस शहर जो नहरों और पुलों से युक्त है निम्नलिखित किस देश में स्थित है? तो आपको बताना है दोस्तों, यहाँ पे आपका राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन डी, यहाँ पे राइट आंसर हो जाएगा इटली, इसका सही जवाब है। दोस्तों आज की इस वीडियो में इतना ही, मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए नमस्कार, जय हिंद, धन्यवाद।